Amarpur बस स्टैंड के सौंदर्यीकरण को लेकर काम में आई तेजी, सड़क किनारे लगे अतिक्रमित दुकान को कराया गया खाली। सड़क पर लगे अतिक्रमण हटाए जा रहे हैं एवं रोड के किनारे बड़ा नाला बनाया जा रहा है, जिससे अतिक्रमण वाले दुकान को पीछे किया जाएगा, जिससे रास्ता भी चौड़ा हो जाएगा और बस स्टैंड की सौंदर्य बढ़ाने में काफ़ी मदद मिलेगी। प्रधानमंत्री सड़क चौड़ीकरण के एरिया प्रबंधक रंजीत कुमार ने बताया कि बस स्टैंड को सुंदर बनाने के लिए रोड का चौड़ीकरण का काम चल रहा है। हम लोग इस कार्य को सजग रूप से और जल्द से जल्द पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं। वहीं एसडीएम मनोज कुमार, थाना अध्यक्ष मोहम्मद सफदर अली, नगर पंचायत कार्यपालक अभियंता नीलम श्वेता आदि कई पदाधिकारी के निगरानी में बस स्टैंड का चौड़ीकरण का काम किया जा रहा है। Amarpur बस स्टैंड पर चलाया गया वाहन चेकिंग अभियान, जिससे कई वाहन चालकों में मचा हड़कंप। Amarpur थाना क्षेत्र के बस स्टैंड चौक पर Amarpur थाना अध्यक्ष मोहम्मद सफदर अली के द्वारा वाहन चेकिंग अभियान चलाया गया। वाहन चेकिंग के द्वारा कई बाइक का हेलमेट व आवश्यक कागजात का चेकिंग किया गया। मास्क और हेलमेट न पहनने वाले व्यक्तियों से आवश्यक जुर्माना भी वसूली किया गया। प्रखंड Barahat परिसर में प्रखंड कृषि पदाधिकारी ने किसान सलाहकारों के साथ किया मीटिंग, जिसमें सभी किसान सलाहकारों को कार्यों को लेकर व किसानों को लाभ दिलाने हेतु योजनाओं को लेकर आवश्यक दिशा निर्देश दिए। साथ में प्रखंड कृषि पदाधिकारी ने बताया कि प्रखंड कृषि कार्यालय का भवन जर्जर स्थिति में है, यहां तक कि झरोखा टूटा हुआ है, जिसे देखने वाला कोई नहीं है। हम सभी कर्मी किसी प्रकार से कार्य करते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि प्रखंड के पदाधिकारी का ये हाल है तो आमजनों का क्या होगा। अज्ञात वाहन की चपेट में आने से मौके पर हुई मौत। बांका katoriya मुख्य मार्ग पर आर पत्थर के निकट एक अज्ञात वाहन से कुचलकर एक बाइक सवार युवक की मौके पर मौत हो गई। मृतक मालवतान गांव निवासी संदीप बेसरा उम्र 26 वर्ष थी, जो इस हादसे के पूर्व अपने भाई को करझोसा पहुंचाकर वापस घर लौट रहा था। वापसी के दौरान आर पत्थर मोड़ के निकट वह एक अज्ञात वाहन की चपेट में आकर बुरी तरह से कुचल गया, जिससे उसकी घटना स्थल पर ही मौत हो गई। परिजनों का रो रो करके बुरा हाल है। बांका जिले में चोरों का आतंक जारी, शहर से लेकर गांव तक। ताजा मामला बलिया महारा गांव की है, जहां की गृहस्वामी अपनी मां का इलाज कराने के लिए bhagalpur गए हुए थे। घर में कोई भी सदस्य नहीं थे, जिसका चोरों ने फायदा उठाया। गृहस्वामी ने बताया कि दीवार फांद कर खिड़की काट कर चोरों ने नकदी, जेवरात आदि सामानों की चोरी लगभग तीन लाख की संपत्ति का किया है। वहीं गृह मालिक ने नगर थाना बांका में आवेदन देकर उचित कार्रवाई की मांग की है।
बूंद बूंद पानी के लिए जनता है व्याकुल, नल जल योजना में भारी लूट। ये मामला लगभग पूरे बिहार की है। इसी कड़ी में amarpur प्रखंड के फतेहपुर पंचायत के वार्ड नंबर 10 की है, जहां की जनता ने वार्ड से लेकर पंचायत प्रखंड तक प्रतिनिधि व पदाधिकारियों पर आरोप लगाते हुए कहा कि पब्लिक का सारा पैसा नल जल योजना के तहत सिर्फ लूट खसोट कर गबन करने का काम किया है, जनता जाए भाड़ में।
सर और पानी तानी यहाँ देखो खदा हो गेलो छै कुइयाँ खनी देलो छै नल तल नहि छै एकदमसँ पानी देले नहि छै हमरा सनी।
परिजन को सूचना मिलने पर आनन फानन में उसे अस्पताल में भर्ती कराया गया। घायल की स्थिति नाजुक होने के कारण डॉक्टर उसे नहीं बचा पाया और उनकी मृत्यु हो गई। परिजन सूत्रों की माने तो उनके तीन छोटे छोटे बेटियां हैं। मौत की खबर सुनते ही परिजन में कोहराम मच गई, जिसके बाद आनन फानन में परिजन ने स्थानीय प्रशासन को सूचना दी। सूचना मिलते ही मौके पर पहुंचे प्रशासन ने सबको अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। मुआवजा के लिए चक्कर लगा रहे मृतक के पत्नी। मृतक के पत्नी रानी देवी मुआवजा के लिए अधिकारी के पास भटक रही है, कभी स्थानीय जनप्रतिनिधि तो कभी अंचल कार्यालय, लेकिन अभी तक प्रक्रिया में फंसा हुआ है। बिलखते मृतक के पत्नी रानी देवी ने मीडिया को बताया कि उनके तीन छोटे छोटे बेटियां अंशु प्रिया, कृतिका कुमारी, दिव्या कुमारी है। इसके पिता घूम घूम कर छोला भटूरा बेचते थे, लेकिन अब भरण पोषण के लिए उनके पास कोई साधन नहीं बचा। प्रखंड विकास पदाधिकारी ने बताया कि मृतक के परिजनों की ओर से आवेदन दे दिया गया है। पूरा प्रक्रिया के बाद सरकारी मुआवजा दिया जाएगा।
सुबह में आए थे मेरे पास, बोले कि, कि हम आ रहे तुरंत में।
हम्म
बस गया उसको शौचालय करने गया, क्या करने गया था हमको नहीं मालूम, लेकिन उधर जो गया काट लिया था सांप। हमको कुछ देरी के बाद पता चला था, वही दिन में लगभग चार बजे गए तो जब तक मैं वो कितना हॉस्पिटल लेके गए, लेकिन वहाँ से जो लेके जाने के बाद बोला कि ख़त्म हो गया।
हम्म। अच्छा खत्म। क्या करते थे वो?
बिजनेस करते थे, छोला भटूरा बेचते थे दुकान ठेला पे।
कितने बच्चे हैं क्या?
तीन बच्चा है।
नाम क्या क्या बता दीजिए।
बड़ी वाली बेटी का है अंशु प्रिया, मंझली वाली बेटी का है दिव्या कुमारी और छोटी वाली का है जो अभी साल भर का है उसका नाम है कृतिका कुमारी।
अच्छा पोस्टमार्टम हो गया ना?
हाँ।
आप मृतक के कौन है?
क्या बोले?
मृतक के कौन है आप?
उसकी पत्नी है।
क्या नाम है?
मेरा नाम रानी देवी है।